नमस्कार जासपूर से स्वक की बड़ी वारदात सामने आई है बता दे की बहान को पीटा इसले भाई ने कर दी जीजा की हत्या 36 गार के जासपूर जिले में एक नबालिक लड़के ने अपने ही जीजा की हत्या कर दी है उसने अपने जीजा को इसले मार डाला क्योंकि उसने आरोपी की बहान को जम कर पीटा था इस पर आरोपी ने पहले तो युवा को रोका बीज बचाओ किया फिर भी जब वह नहीं माना तब पुलहारी से उसके सरीर पर कई वार कर दी और जीजा की जान लेली मामला सन्ना थाना छेत की है खांधी टोली की रहने वाली 30 साल की महला साधी के बाद से ही अपने पती के साथ मायके में ही रहती थी नए साल के दिन सभी तयभार मना रहे थी वह भी उस वक्त घर में ही थी तभी साम के वक्त उसका पती दिनेश राम उसे खोजने लगा मगर वह नहीं मिली इस पर वह नराज हो गया बताया गया है कि जब महिला घर पर ही मिल गई तब दिनेश ने कहा कि तू कहा चली गई थी इसके बाद महिला को लाठी डंडे से पीटने लगा मारपीट से बचने के लिए महिला अपने पढोस में रहने वाले भाई के यहां गई थी मगर दिनेश उसे दवडाता हुआ वहां भी पहुच गया और वहां भी उसे पिटने लगा इसकी जानकारी जब महिला के भाई को मिली तब वह मौके पर पहुच गया नबालिक ने अपने जीजा से कहा कि इसे क्यों मार रहे हो लेकिन दिनेस उसकी बात सुनने को तयार ही नहीं था नबालिक ने बीज बचाओ भी किया इसके बाउजुद भी वह नहीं माना इसी बाद से गुस्ते में आकन नबालिक ने कुलहारी उठाया और दिनेश राम पर कई वार कर दिये जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई घटना के बाद आरोपी घर पर ही रहा इधार आरोपी की बहां नहीं पुलिस को इस बारे में जानकारी दी जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को गिरबतार किया है इस मामले की जाच अभी जारी है